Haryana के अंबाला जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion polls के मुताबिक अंबाला की दो सीटों पर बीजेपी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है और अंबाला की दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी का पलड़ा भारी है। JJP, I N L D और अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। अंबाला जिले की नारायणगढ़ और मुलाना विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी का पलड़ा भारी दिखाई दे रहा है, तो वहीं अंबाला कैंट और अंबाला शहर की विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा करने में कामयाब हो सकती है आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा कुरुक्षेत्र जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion polls के मुताबिक बीजेपी कुरुक्षेत्र की दो सीटों पर कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। एक सीट पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर सकती है, तो वहीं एक सीट जेजेपी के खाते में जाने का अनुमान लगाया गया है। कुरुक्षेत्र की पेहोवा सीट पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर सकती है। शाहबाद सीट जेजेपी के खाते में जाने का अनुमान है। लाडवा और थानेसर विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है आज की ताज़ा सर्वे रिपोर्ट के अनुसार। इसके अलावा यमुनानगर जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion polls के मुताबिक यमुनानगर जिले की दो सीटों पर बीजेपी कमल खिला सकती है, दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी का पलड़ा भारी है। जेजेपी, I N L D और अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। यमुनानगर जिले की साडोरा और जगाधरी विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी मजबूत है, तो वहीं यमुनानगर शहर की और रादौर विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का पलड़ा भारी है। इन दोनों सीटों पर बीजेपी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा रोहतक जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक बीजेपी रोहतक की सिर्फ एक सीट पर कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है और बची हुई सभी तीन विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। जेजेपी, I N L D और अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। रोहतक की गढ़ी सांपला, मेहम और कलानौर विधानसभा सीट कांग्रेस के खाते में जा रही है, जबकि रोहतक शहर की विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर के साथ बीजेपी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा कैथल जिले की भी टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक कैथल जिले की दो विधानसभा सीटों पर बीजेपी कमल खिला सकती है और दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। जेजेपी, I N L D और अन्य का कैथल की किसी भी सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा। कैथल जिले की गुहला सीट और कोलायत विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी मजबूत है, तो वहीं कैथल शहर और पुंडरी विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी मजबूत है। ऐसे में बीजेपी इन दो सीटों पर कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार। इसके अलावा पानीपत जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion polls के मुताबिक पानीपत की तीन विधानसभा सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर सकती है। पानीपत की एक विधानसभा सीट कांग्रेस के खाते में जाने का अनुमान है। जेजेपी, I N L D और अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। पानीपत की इसराना सीट कांग्रेस के खाते में जा रही है, जबकि पानीपत ग्रामीण, पानीपत शहर और सलामखा ये तीनों विधानसभा सीटों पर बीजेपी का पलड़ा भारी है। बीजेपी खाते में जाने का अनुमान ताज़ा सर्वे में लगाया गया है। इसके अलावा झज्जर जिले की भी टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक झज्जर जिले की किसी भी विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है।
झज्जर जिले की सभी चारों की चारों सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। बहादुरगढ़, बादली, झज्जर और बेरी चारों ही विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी का पलड़ा भारी दिखाई पड़ रहा है। JJP, INLD, BJP, अन्य इन सब का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। पूरी तरह से झज्जर जिले में सुपड़ा साफ हो चुका है। इसके अलावा मेवात जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक मेवात जिले की तीनों सीटें भी कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। BJP, JJP, INLD और अन्य का मेवात जिले की किसी भी सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा, सुपड़ा साफ हो चुका है। मेवात जिले की नौ विधानसभा सीट, फिरोजपुर झिरका विधानसभा सीट और पुनाहाना विधानसभा सीट, तीनों ही सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। आज ताज़ा सर्वे के अनुसार तीनों सीटें कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा पलवल जिले की भी तीन विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक पलवल जिले की एक विधानसभा सीट पर बीजेपी कब्जा करने में कामयाब हो सकती है, जबकि बची हुई दोनों सीटों पर कांग्रेस एक तरफा कब्जा कर सकती है। तीन विधानसभा सीट कांग्रेस के खाते में जा रही है, जबकि होटल होडल विधानसभा सीट है वहां पर कांटे की टक्कर के साथ कांग्रेस पार्टी जीत रही है। पलवल की जो सीट है वहां पर बीजेपी कमल खिला सकती है। JJP, INLD और अन्य का पलवल की किसी भी सीट पर खाता नहीं खुलेगा, सुपड़ा साफ हो चुका है। इसके अलावा रेवाड़ी जिले की भी टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। आज की ताज़ा opinion poll के मुताबिक रेवाड़ी की तीनों विधानसभा सीटों पर बीजेपी एक तरफा कमल खिला सकती है। कांग्रेस पार्टी का रेवाड़ी जिले की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। रेवाड़ी की बावल विधानसभा सीट बीजेपी के खाते में जा रही है, जबकि कोसली विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर जरूर है लेकिन बीजेपी के खाते में जा रही है और रेवाड़ी विधानसभा सीट भी बीजेपी के खाते में जा रही है। कांग्रेस और जेजेपी अन्य का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, जीरो बटा सन्नाटा दिया गया है। इसके अलावा फतेहाबाद जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। आज की ताज़ा opinion poll के मुताबिक फतेहाबाद जिले की तीनों ही विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। भारतीय जनता पार्टी, JJP, INLD और अन्य का फतेहाबाद जिले की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। फतेहाबाद की टोहाना विधानसभा सीट, फतेहाबाद शहर विधानसभा सीट और रतिया विधानसभा सीट, तीनों ही सीटें कांग्रेस के खाते में जाती हुई आज की ताज़ा सर्वे में दिखाई दे रही है। इसके अलावा सिरसा जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक सिरसा जिले की किसी भी सीट पर बीजेपी और जेजेपी का खाता भी नहीं खुलेगा, सुपड़ा साफ हो चुका है। सिरसा जिले की तीन सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर सकती है, जबकि दो सीटों पर अन्य का कब्जा रह सकता है। कालांवाली, डबवाली और रानिया, सिरसा जिले की इन तीनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर सकती है। सिरसा विधानसभा सीट पर अन्य का कब्जा रह सकता है, तो वहीं ऐलनाबाद विधानसभा सीट पर इनेलो का कब्जा रहने वाला अनुमान आज की ताजा सर्वे में लगाया गया है। इसके अलावा गुड़गांव जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताजा opinion poll के मुताबिक गुड़गांव की सभी चारों की चारों विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करने में कामयाब हो सकती है। कांग्रेस पार्टी, जेजेपी, इनेलो और अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। पटौदी विधानसभा सीट, बादशाहपुर, गुड़गांव शहर की विधानसभा सीट और सोहना विधानसभा सीट, चारों की चारों विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करती हुई आज की ताज़ा सर्वे में दिखाई दे रही है। इसके अलावा भिवानी जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक भिवानी जिले की तीन विधानसभा सीटों पर बीजेपी कमल खिला सकती है, तो वहीं एक विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी का कब्जा रह सकता है। जेजेपी, इनेलो और अन्य का यहां पर खाता भी नहीं खुलेगा। लोहारू विधानसभा सीट कांग्रेस के खाते में जा रही है, जबकि भिवानी, तोशाम और बवानी खेड़ा ये तीनों ही विधानसभा सीटें हैं वो बीजेपी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। तीनों सीटें बीजेपी को दे दी गई है। इसके अलावा महेंद्रगढ़ जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक महेंद्रगढ़ जिले की चारों विधानसभा सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर सकती है। चारों ही सीटों पर बीजेपी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। कांग्रेस पार्टी, जेजेपी, इनेलो अन्य का यहां पर सुपड़ा साफ हो चुका है। महेंद्रगढ़ जिले की चारों सीटें बीजेपी के खाते में। अटेली, महेंद्रगढ़ शहर, नारनौल और नांगल चौधरी चारों ही सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा कर सकती है। चारों सीटें बीजेपी के खाते में आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार डाल दी गई है। जिन जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं, आज के ताज़ा opinion poll के मुताबिक जिन जिले की दो सीटों पर बीजेपी कमल खिला सकती है, एक सीट कांग्रेस के खाते में जाने का अनुमान है। दो सीटों पर यहां पर जेजेपी कब्जा कर सकती है, जबकि अन्य का यहां पर पूरी तरह सुपड़ा साफ हो चुका है। जुलाना सीट कांग्रेस के खाते में जा रही है, उचाना कलां और नरवाना सीट जेजेपी के खाते में जाने का अनुमान है, तो वहीं सफीदों और जिंद शहर की विधानसभा सीट बीजेपी के खाते में जाती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। इसके अलावा चरखी दादरी की टोटल दो विधानसभा सीटें हैं और दोनों ही सीटें कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। चरखी दादरी की मात्र दो ही विधानसभा सीटें और दोनों ही सीटों पर भारतीय जनता पार्टी, जेजेपी, इनेलो अन्य का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। चरखी दादरी की दोनों विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। लोकसभा चुनाव के दौरान भी इन दोनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी का जबरदस्त प्रदर्शन है वो देखने को मिला था, एक तरफा प्रदर्शन था। इसके अलावा करनाल जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें और आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार करनाल जिले की चार सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। कांग्रेस और जेजेपी का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। एक सीट करनाल की अन्य के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। असंध सीट है वो अन्य के खाते में जा रही है और बाकी बची हुई नीलोखेड़ी, इंद्री, करनाल और घरौंदा चारों ही विधानसभा सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर सकती है। चारों सीटें बीजेपी के खाते में आज की ताजा सर्वे के अनुसार डाल दी गई है। इसके अलावा पंचकुला जिले की भी दो विधानसभा सीटें हैं। आज की ताजा opinion poll के मुताबिक पंचकुला जिले की दोनों विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है। कांग्रेस पार्टी, जेजेपी, इनेलो और अन्य का पंचकुला की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा।
पंचकुला जिला जिले की कालका विधानसभा सीट और पंचकुला शहर विधानसभा सीट, दोनों ही सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार दोनों सीटें बीजेपी के खाते में जाती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। इसके अलावा सोनीपत जिले की टोटल छह विधानसभा सीटें आज की ताज़ा opinion poll के मुताबिक सोनीपत जिले की दो सीटों पर बीजेपी, दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी, एक सीट पर जेजेपी और एक सीट पर अन्य का कब्जा रह सकता है। गन्नौर और बड़ौदा सीट है वो कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। राय और सोनीपत शहर विधानसभा सीट बीजेपी खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। खरगोदा सीट है वो जेजेपी के खाते में, तो वहीं गोहाना सीट है वो अन्य के खाते में जाती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। इसके अलावा फरीदाबाद जिले की टोटल छह विधानसभा सीटें आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार फरीदाबाद जिले की पांच विधानसभा सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर सकती है, तो वहीं एक सीट पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है। पर्थला सीट कांग्रेस के खाते में जा रही है, तो वहीं फरीदाबाद एन I T seat B J P खाते में, Badkhal seat B J P, Ballabhgarh B J P, Faridabad B J P और तीगांव, इन पांच विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी एक तरफा कब्जा करती हुई साफ साफ दिखाई दे रही है। हिसार जिले की भी टोटल सात विधानसभा सीटें आज की ताज़ा सर्वे के अनुसार हिसार जिले की चार विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा कर सकती है, तीन सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज करने में कामयाब हो सकती है, तो वहीं जेजेपी, इनेलो और अन्य का हिसार जिले की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। हिसार जिले की उकलाना विधानसभा सीट, आदमपुर और नारनौंद, इन तीन विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर सकती है, तो वहीं हिसार जिले की बरवाला, हांसी, हिसार शहर और नलवा, इन चार विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। हिसार जिले की सात सीटों में से चार सीटों पर बीजेपी जीत दर्ज करके बढ़त बनाती हुई आज की ताज़ा सर्वे में दिखाई दे रही है। ऐसे में Haryana की सभी नब्बे विधानसभा सीटों पर किए गए ताज़ा opinion poll को आसान भाषा में समझें तो बीजेपी अपने अकेले दम पर छियालीस सीटों पर कमल खिलाने में कामयाब हो सकती है। कांग्रेस पार्टी को Haryana में छत्तीस सीटें मिलने का अनुमान है। जेजेपी और चंद्रशेखर आजाद की पार्टी का गठबंधन होने के बाद इन्हें चार सीटें मिलने का अनुमान है। इनेलो और बसपा का गठबंधन होने के बाद एक सीट मिल रही है, जबकि तीन सीटें अन्य की है। ऐसे में अन्य के खाते में चार सीटें जाने का अनुमान है। आज के ताजा opinion poll में लगाया गया है, जबकि छियालीस सीटें अकेले बीजेपी हासिल कर रही है।